नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका अपने यूटूब चैनल पर दोस्तों इस वीडियो में हम करेंगे सेप्टमबर के कम्प्लीट करंट अफेस टोटल 106 questions मैंने आपके लिए निकाले हैं जो की most important रहेंगे आपके आने वाले exam दिली पुलिस constable, दिली पुलिस head constable या RRB NTPC का ही exam क्यों ना हो दोस्तों अब आपने अभी तक जून से लेके अगस्त के करंट अफेस की वीडियो नहीं देखी है तो आपको लिंक मिल जाएगा description box में लिंक को follow करके आप पहले की वीडियो देख सकते हो तो चलिए स्टार्ट करते हैं कुश्चन नमर फ़स से नेक्स्ट कुश्चन नमर सेकेंड विच वुमें स्पोर्ट प्लेयर हैं एंटर दा यूएस ओपन सेमी फाइनल इलेवंट टाइम इन एर रोव किस महिलक है खिलाडी ने ग्यारमी बार यूएस ओपन सेमी फाइनल में प्रवेश किया है तो ये हैं सेयना विलियम्स जो की नेक्स्ट विच एंटरपनियोर हैस टॉप दा फोर्ब्स लिस्ट ओफ रिच्चेस्ट अमेरिकंस किस उद्यमी ने फोर्ब्स की सबसे अमीर अमरीक्यों की सूची में सिर्ष्थान हासिल किया है तो ये हैं जैफ बैजोस ओप्शन सी करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट बाइ हाँ मच्छ परसंटेज इंडियास डिफेंस एक्सपोर्ट हैस इंक्रीज फ्रोम 2016-17 तो 2018-19 दोहजा सोला सत्रह से दोहजार अठारह उन्निस तक भारत का रक्षा निर्यात कितने प्रतीशत बढ़ा है ते बढ़ा है साथ सो प्रतीशत 700 परसेंट मोस्ट कुष्चन है नेक्स्ट कुष्चन नमबर 4 विच इंडियन सिटी इस टू प्ले होस्ट तू दा एशियास लार्जेस्ट एरो शो एरो इंडिया 21 किस बाती शहर को एशिया के सबसे बड़े एरो शो एरो इंडिया 21 की मेजवानी करनी है तो यह करेगा बैंगलूरू ठीक है ओप्शन भी करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट एस पदर रिसेंट WHO रिपोर्ट काउंडाउं टू 2023 इस डिजीज तू एस्टिमेट तू कोस अराउंड 5 लेक डेथ पर एयर हाली में WHO की रिपोर्ट काउंडाउं टू 2023 के अनुसार प्रतिवर्ष लगभग 5 लाख लोगों की म अरिय समाज लीडर वू हैस पास्ट रिसेंटली हाली में निदन हुए समाजी कार्य करता और आरिय समाज के नेता का नाम क्या है तो यह है स्वामी अगनिवेश ऑप्शन एसका करेक्ट हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट कुश्चन नमबर सेवन विच एक्टर हैस बिन चूज कुश्मान खुराना ओप्शन वी करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कुश्चन नमबर एट वाट इस दा इंडिया रैंक इन्द एकोनोमिक फ्रीडम इंडेक्स 2020 रिलीज्ट रिसेंटली हाली में जारी आर्थिक सवतंतरता सुश्चांग 2020 में भारत का रैंक क्या है तो यह है 105 105 option C correct हो जाएगा next इंडिया celebrate Ingenious Day on September 2 commemorate the birth anniversary of which eminent personality भारत किस परतिष्ठित व्यक्तितों की जैनती मनाने के लिए स्तंबर में इंजीनियर दिवस मनाता है यह मनाता है M. विश्वे श्रयया ठीक है इनकी birth anniversary पे भारत Ingenious Day मनाता है 15 September को ठीक है यह भी आपको याद रखना है next which country has been recently elected as a member of commission on the status of woman हाली में किस देश को महिलाओं की स्थिती आयोग के सदस्य के रूप में चुना गया है तो यह चुने गए हैं इंडिया option A correct हो जाएगा ठीक है next question number 11 भागजान oil well that was seen in news is located in which state भागजान तेल का कुवा जिसे हाली में स्माचारों में देखा गया किस राज्य में सित है तो यह है असम के अंदर ठीक है option B correct हो जाएगा next when is Hindi day Hindi दिवस celebrated in India भारत में Hindi दिवस कब मना जाता है ते मना जाता है 14 September option B correct हो जाएगा next who has cleansed the 2020 U.S. Open women's singles title 2020 U.S. Open महिला एककलवर का खिताब किस ने जीता है ते जीता है नौमी ओसाका ठीक है और एक कौन सी कंटी के प्लेयर है जापान की men's singles title भी आपको याद रखना है जो कि जीता है ओस्तिया के Dominic Thiem ने ठीक है next question number 14 where is the first special economic zone SEZ of Tirpura being constructed तिरपुरा का पहला विशेश आतिक छेत्र SEZ कहां बनाया जा रहा है तो इसका राइटान सुरह सब रूम option B correct हो जाएगा next which country has been hit by storm Sally and has declared emergency in its state कौन सा देश तुफान Sally की सपेट में आ गया और अपने राज्य में आपातकाल भोशित कर दिया तो इसका राइटान सुरह है United States America option A correct हो जाएगा next what is the name of the short video platform launched by the YouTube in India भारत में YouTube द्वारा लोंच किये गए लगू video platform का नाम क्या है तो इसका राइटान सुरह है Shorts ठीक है option A correct हो जाएगा next which Indian state has loaned the first integrated air ambulance service of South India किस भारति राजे ने दक्षिन भारत की पहली एकिकरत air ambulance सेवा शुरू की तो इसका राइटान सुरह है Karnataka option B correct हो जाएगा next who has been conferred with lifetime achievement award by Euromoney Euromoney दवारा lifetime achievement पुरुषका से किसे सम्वानित किया गया तो इसका राइटान सुरह है आधित्य पूरी option B correct हो जाएगा next यहाँ पे थोड़ी सी numbering गलत है which neighboring country of India has proposed to ban cow slaughter भारत के किस पडोशी देश ने गोवध पर प्रतीबंद लगाने का प्रस्ताव दिया है तो इसका right answer है शिरलंका ठीक है option C correct हो जाएगा next question who has presented the first ever AICTE विश्वेश रहिया best teacher award किस ने पहली बार AICTE विश्वेश रहिया सरवस्रेश्ट पुरुश्कार परदान किये तो एक यह union education minister जो की है रमेश पोख्रियार next where is the kosi rail महसेतू mega bridge located kosi rail महसेतू कहा स्थित है तो यह है बिहार के अंदर ठीक है option C correct next which public sector unit of India exited from Sudan after non payment of dues from the country भात किस सावाजिंग छेतर की काई ने देश से बकाया राशी का बुगतान नहीं होने से Sudan छोड़ दिया है तो इसका राइटांसर है option A ONGC ONGC का headquarter है न्यू दिल्ली में और इसकी establishment हुई थी 1956 के अंदर ठीक है next what is the target fixed for number of परधान मंत्री भारतिय जन ओशिदी केंदर by 2025 2025 तक परधान मंत्री भारतिय जन धन केंदरों के संख्या के लिए निर्धारित लक्षे क्या है तो यह है 10500 ठीक है option D correct हो जाएगा most important question है next question यह आपका SSC phase 8 जो कि अभी November में exam हुआ है उसके अंदर पूछा गया question है most important है इसलिए मैंने आपके लिए pick किया है the Indian government's goal of becoming a dollar 5 trillion economy by which year बारत सरकार का लक्षे किस वरस तक 5 dollar trillion अर्थविवस्ता बनने का है तो इसका right answer है 2024 से 25 ठीक है 2024 तो 25 next यह question आपके लिए है ठीक है और ऐसा ही same question DDA junior assistant जिसका exam अभी चला हुआ है दोस्तों November के अंदर ही ठीक है उसके अंदर पूछा गया था England and Chelsea ठीक है यह भी आपको याद रखना है अब मैंने इस question को थोड़ा साब के लिए और detail में बना दिया है इसका answer आपको comment box में comment करके बताना है बारा अप्रेल 2020 को England और Chelsea के पूर गोल कीपर पीटर बोनेटी का नीदन हो गया वेब football जगत में किस नाम से मस्हूर थे तो इसक ठीक है next दोस्तों आपके लिए content best से best provide करवाएंगे आपको attention लेने के बिल्कुल भी जरूरत नहीं है next where was the 36th national games originally scheduled to be held in 2020 36 विराष्टी खेल 2020 का आयोजन कहां किया जाएगा तो यह किया जाएगा गोवा के अंदर option B correct हो जाएगा next what is the name of the renowned scholar of art history architecture and Indian classical dance who has recently passed away कला इतियास वास्तुकला और भारतिये शास्त्री नरत्य के परसिद विद्वान का क्या नाम है जिनका हाल ही में निदन हो गया तो इसका right answer है kapil वाचसायन अब मैं आपको बता देता हूं कि TCS इस question को कैसे पूछेगा वह ऐसे पूछेगा इस question को निमल लिखित में से कोन भारतिये शास्त्री नरत्य से संबंदित है which one of the following is related to classical Indian classical dance option में आपको मिलेगा kapila वाचसायन ठीक है इस टाइपस यह TCS question पूछेगा तो आप TCS से के दिमाग से भी खेल सकते हैं option A इसका correct हो जाएगा next which company has backed the contract to construct the new parliament building for India भारत के लिए नए संसद भवन के निर्मान का ठेका किस company को मिला है तो यह मिला है Tata Projects Limited ठीक है option C correct हो जाएगा दोस्तों अगर आप previous year के SSC के paper देखोगे तो आपको पूरा पता लग जाएगा कि किस type से TCS exams में question पूछता है ठीक है तो आप एक बर उनका analysis जरूर करें Who was elected the new President of Advertising Standards Council of India ASCI कोन भारते विज्यापन मानक प्रिशद ASCI के नए अध्यक्ष निर्वाचित हुए है ठीक है तो इसका राइटांसर है शुभाष कामत option A correct हो जाएगा Next which country has decided to export hillsha fish to India on a limited scale किस देश ने एक सिमित पैमाने पर भारत को hillsha मसलियन रियाद करने का निर्णे लिया है तो इसका राइटांसर है बंगलादेश option C correct हो जाएगा Next what is the rank of India in the world's bank 2020 human capital index विश्व बैंक के 2020 मानव पुन्दी सुचकांक में भारत का rank क्या है तो इसका राइटांसर आएगा option D 116 चीक है Next who served as RBI governor for the shortest tenure who has passed recently passed away सबसे कम कारिकाल के लिए RBI governor के रूप में किसने कारिय किया और उनका हाल ही में निदन हो गया तो इसका राइटांसर है अमिताब घोश अभी इस question को TCS कैसे पूछेगा वो ऐसे पूछेगा इस question को RBI के उस governor का नाम बताएए जिनका करेकाल सबसे कम था who served as the RBI governor for the shortest tenure options में आपको अमिताब घोश मिलेगा ठीक है option B इसका correct हो जाएगा तो आपको दिक्कर नहीं लेनी है उससे पहले ही हम आपको बता देते हैं a promise land is a book being penned by which famous personality a promise land किस परसिद व्यक्तिदव दवारा लिखी गई पुस्तक है the most important book है एक्जाम में आपको जरूर देखने को मिलेगी तो इसका right answer ब्राक ओबामा option B इसका correct हो जाएगा next question number 32 which airline is the first Indian carrier to offer wi-fi inside flights उडानों के अंदर wi-fi की पेशकश करने वाला पहला airline कोन सा है तो यह है विस्तारा छीक है option D इसका correct हो जाएगा next question number 33 the smart city index 2020 has been released by which institution smart city index 2020 किस संस्था दवारा जारी किया वैया तुसका right answer है option C IMD Indian Meteorological Department और 85th position मिली है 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 तो यह भी most important है इसको भी आपको याद रखना है next question number 34 as per the insolvency and bankruptcy code second amendment bill 2020 what is the deadline from March 25 2020 for which CIRP will not be initiated दिवाला और संसोधन अक्षमता सहिता दूसरा संसोधन विधेग के नुसार 25 मार 2020 से क्या समय सीमा है जिसके लिए CIRP शुरू नहीं किया जाएगा तो इसका right answer है six month छह मईने ठीक है option B correct हो जाएगा next question number 35 पाकिस्तान is said to have decided to elevate which region to a full-fledged province status पाकिस्तान ने किस छेतर को पूर्ण परांत का दरजा देने का फैसला किया है तो इसका right answer है गिलगित बाल्टिस्तान option A इसका correct हो जाएगा next question number 36 which Indian state has announced to set up the country's biggest film city किस भारती राज्ये ने देश की सबसे बड़ी film city स्थापित करने की घोशना की है तो इसका right answer है उत्तर प्रदेश option C correct हो जाएगा most important question next question number 37 which Indian is selected for the 2020 Asia game changer award of the Asia society Asia society के 2020 Asia game changer award के लिए किस भारती को चूना गया है तो इसका right answer है विकास खन्ना option A correct हो जाएगा next पत्रिका गेट that was seen in news recently is located in which city पत्रिका गेट जो हाल ही में समाचारों में देखा गया वह किस सहर में स्थित है तो यह है जैपूर के अंदर ठीक है option B correct हो जाएगा next question number 39 on which date world alzheimer days observed which show alzheimer divorce किस तारिक को मनाया जाता है तो मनाया जाता है 21 September ठीक है option C correct हो जाएगा next crushi bhavan which recently won the global architecture and design award is located in which state crushi bhavan जिसने हाल ही में global architecture and design award जीता है किस राजे में स्थित है तो यह है उडिसा के अंदर ठीक है option B correct हो जाएगा next question number 41 which mountain climber is known as snow leopard किस प्रवातरोही को हिमतेंदुआ के नाम से जाना जाता है तो इसका राइट आंसर है अंगरीता शेरपा option D is का correct हो जाएगा next year 2020 mark which anniversary of United Nations वर्ष 2020 में स्युक्तराष्ट की कौन सी वर्षगांट बनाई गई ते बनाई गई 75th anniversary पिचत्तरवी वर्षगांट ठीक है next question number 43 what is the theme of 107th Indian Science Congress held in Bangalore करनाटका करनाटके Bangalore में आयोजित 107 मी भारतिय विज्ञान कोंग्रेस का विशे क्या था तो इसका था Science and Technology Rural Development विज्ञान और प्रद्योग की ग्रामेड विकास Indian Science Congress का theme था दोस्तों ठीक है आपको इसके अंदर दो questions याद रखने है Indian Science Congress का आयोजन कहां पर किया गया बैंगलोर के अंदर ठीक है और second इसकी theme और ये कौन सा एडिशन था 107th 172 एडिशन था next question number 44 Bethesda Softworks which was recently news is a software company mainly known for Bethesda Softworks जो हाल ही में खबरों में था एक software company है जिसे मुख्य रूप से किसके लिए जाना जाता है तो ये है gaming application ठीक है option C correct हो जाएगा next recently the Logsba passed the company's amendment bill 2020 the original company's regulation act was passed in which year हाली में Logsba ने company's संसोधन विधेक 2020 पारित किया मूल company Vinium and Adenium किस वर्ष पारित किया गया था तो ये किया गया था 2013 के अंदर ठीक है 2013 option C correct हो जाएगा next question no.46 world blood donors day is observed on which date विश्व रखदाता दिवस किस तारीक को मनाय जाता है तो मनाय जाता है 14 June को ठीक है option D correct हो जाएगा most important है next recently the parliament passed Jammu and Kashmir official language bill 2020 which among the following languages are included in the list of official languages in the union territory of Jammu and Kashmir हाल ही में संसद ने Jammu और Kashmir राज भाशा विदेर 2020 पारित किया के अंदर शाशित परदेश Jammu और कश्मीर में आदिकारिक भाशाओं के सूची में निमल कितमे से कौन सी भाशाइं सामिल है ठीक है तो कश्मीरी, हिंदी, डोगरी तीनों है all of the above इसका correct answer हो जाएगा next in which among the following states the sport ministry is set to establish the Kalo India Center of Excellence K.I.S.C.E. निमन में से किस स्राज्य में खेल मंतरा ले Kalo India Center of Excellence थापित करने के लिए तयार है तो यह है triple M, Meghalya, Madhya Pradesh और Maharashtra ठीक है, option D इसका correct हो जाएगा next which Indian state is going to launch operation दूराचारी in order to keep a check on crime against women किस भारती राज्य ने महिलाओं के खिलाफ अपराद पर रोग रखने के लिए operation दूराचारी शुरू करने का निर्णा लिया है तो यह किया है उत्तरपरदेश सरकार ने, option A करेक्ट हो जाएगा next on which date India celebrates National Sports Day भारत किस तारीक को राष्टी खेल दिवस मनाता है तो यह मनाता है 29 अगरस्त को ठीक है और यह major ध्यानचंद की birth anniversary पर बनाया जाता है यह question ऐसे सी पूछ चुका है next who among the following led the movement against article 370 with the slogan एक विधान, एक निशान, एक परधान, वन कंस्टूशन, वन फ्लैग, वन प्राइम मिनिस्टर निमलकित में से किस ने नारा दिया एक विधान, एक निशान, एक परधान, एक समीधान, एक जंडा, एक परधार मंत्री के साथ अनुछे 373 खिलाफ अंदूलन का नेतरतव किया था तो यह थे शामा परसाद मुखर जी ठीक है option D का correct हो जाएगा next most important question परधार मंत्री सहज बिजली हर घर योजना also known as सुभाग्य स्कीम was launched in the year परधार मंत्री सहज बिजली हर घर योजना जिसको बोलते हैं सुभाग्य योजना ठीक है किस वर्स में लोज की गई थी तो यह की गई थी 2017 option be correct हो जाएगा next which country hosted the ministerial round table dialogue on biodiversity in September 2020 किस देश ने सितंबर 2020 में जै विवित्ता पर मंत्री स्तरी ये गोल मेज वारता की मेजबानी की तो यह की चाइना ने ठीक है option be correct हो जाएगा next and the most important Prithvi 2 that was test fired by Defense Research and Development Organization DRDO belongs to which category of equipment Prithvi 2 जिसे रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन DRDO दोरा friction किया गया यह है उकन किस स्रेणी का है तो यह है surface to surface missile सतय से सतय पर मार करने वाली मिसाइल है Prithvi 2 next Harley Davidson announced to stop manufacturing and sales in which Asian country Harley Davidson ने किस Asia इस देश में वी निर्मान और विक्री को रोकने की घोशना की तो यह की है इंडिया के अंदर ठीक है option B correct हो जाएगा next where is the headquarters of international commission of jurist located international commission of jurist का मुख खेले कहां पर है तो यह है जनेवा के अंदर ठीक है option B correct हो जाएगा next who has been selected by the Indian Navy as the first woman officer to be deployed on a warship भारती नोसिना ने युद पोद पर तैनाथ होने वाली पहली महिला अधिकारी के रूप में किसका चैन किया है यह है कुमुदनी त्यागी एंड रिती सिंग ठीक है option A correct हो जाएगा next question number 58 the annual international film festival of India IFFI of year 2020 was scheduled to be held in which state and UT international film festival of India 2020 कहां पर आयोजित किया जाएगा तो यह किया जाएगा गोवा के अंदर ठीक है option B correct हो जाएगा next Dean Jones who passed away recently is located with which field Dean Jones जिनका हाल ही में नीदन हो गया है किस छेतर से जुड़े होए थे तो यह थे किरिकेट से option B correct हो जाएगा next under which national scheme the central government has recently sanctioned 670 electric bus to महरास्ट गोवा, गुजरात and चंडिगाड किस राश्टी योजना के तहत केंदर सरकार ने हाल ही में महरास्टर, गोवा, गुजरात और चंडिगड को 670 electric bus की मंजूरी दी है तो यह है FAME ठीक है option C correct हो जाएगा FAME एक national scheme है next center for disability sports is to be established in which city विकलंगता खेल के लिए के अंदर किस सहर में स्थापित किया जाएगा किया जाएगा गवालियर के अंदर ठीक है option C इसका correct हो जाएगा next question number 62 Sunil Sethi, the chairman of fashion design council of India has been appointed as the advisor of which body fashion design council of India के अध्यक सुनिल से ठीक किस निकाय का सलाकार न्युक्त किया गया है तो यह गए है खादी and village industries commission खादी और ग्रामुद्ध्योग आयोग ठीक है option A इसका correct हो जाएगा next most important question है Jymax is a maritime exercise between which two nations Jymax एक स्मुंदरी अभ्यास है किन दो राश्टों के बीच में हुआ है तो हुआ है इंडिया और जापान ठीक है भारत और जापान के बीच में Jymax एक military exercise होई है next which regulator has imposed a fine of rupees 1 crore on former MD and CEO of Yes Bank Rana Kapoor किस नियामक कंपनी ने Yes Bank के पूर्व MDOC और राणा कपूर पर 1 crore रुपए का जुर्माना लगाया है तो यह लगाया है सैबी ने ठीक है option C correct हो जाएगा सैबी का head guard काँ पी है मुंबई के अंदर next kludhufusi that was seen in news recently is located in which country kludhufusi जो हाल ही में समाचारों में देखा गया किस देश में स्थित है तो यह है मालदी उसके अंदर ठीक है option C correct हो जाएगा next branded royal that was seen in news recently belongs to which species branded royal जिसे हाल ही में समाचारों में देखा गया किस की पर जाती है तो यह है butterfly की option B correct हो जाएगा next September 28 is observed as an international day to raise awareness about which disease 28 सितंबर को अंतराष्टी दिवस के रूप में मनाय जाता है और किस बीमारी के बारे में जाउकता बढ़ाई जाती है तो मनाय जाता है international rabies day ठीक है option B correct हो जाएगा next famous magician and singer S.P. Bal Subramaniam passed away recently in which year he was awarded the padambhushn परसीद संगीतकार एवं गायक S.P. Bal Subramaniam का निदन हो गया उन्हें किस वर्ष padambhushn से सम्मानित किया गया था तो यह किये गए थे वर्ष 2011 के अंदर ठीक है option A correct हो जाएगा next who has been appointed as the new head of national technical research organization N.T.R.O. by the central government किंदर सरकार ने किसे national technical research organization N.T.R.O. का नया प्रमुख निउक्त किया है तो यह है अनील दस्माना option A correct हो जाएगा next question number 70 when is the world environmental health day celebrated विश्व परियावन स्वास्ते दिवस कब मनाया जाता है ठीक है तो यह मनाया जाता है 26 सितंबर option D is correct हो जाएगा next who has been appointed by the central government as a new executive director in the world bank group के अंदर सरकार ने किसे विश्व बैंक SMU में नए कारिकारी इंदेशक के रूप में न्युक्त किया है तो यह है राजेश खुलर option C correct हो जाएगा next who appointed as the new executive director of ADB Asian Development Bank Asia विकास बैंक के नए कारिकारी इंदेशक के रूप में किसे न्युक्त किया गया है तो यह है समीर कुमार खरी ठीक है option D का correct हो जाएगा next who took over as the new prime minister of Japan किसने जापान के नए परदानमंत्री के रूप में पदबार ग्रहन किया है तो यह है योशीदा शुगे option A correct हो जाएगा next which cricketer became the first Indian cricketer to play in the Caribbean Premier League कौन सा cricketer Caribbean Premier League में खेलने वाला पहला भारते cricketer बना है तो यह है परवीन तामबे ठीक है option B correct हो जाएगा next question number 75 which cricketer has been appointed as the brand ambassador by e-bike को e-bike को ने किस cricketer को अपना brand ambassador न्युक्त किया है तो यह है हर बजन सी ठीक है option C correct हो जाएगा next 27 सितंबर 2020 को संपुर विश्व में विश्व पर यटन दिवस मनाया गया वर्स 2020 में इस दिवस का मुख्य विश्व क्या था on September 27, 2020 World Tourism Day was celebrated all over the world what is the theme of this year in the year 2020 वे थी Tourism and Rural Development विश्व पर यटन दिवस का मनाया जाता है 27 सितंबर को ठीक है तो यह आपको date भी याद रखनी है next when was the world maritime day celebrated in the year 2020 वर्स 2020 में विश्व समुंदरी दिवस का मनाया गया तो मनाया गया 24 सितंबर को option C is the correct answer next ease of doing business report that was seen in news is released by which organization ease of doing business report जिसे समाचारों में देखा गया था किस संगठन दोबारा जारी की गई है तो यह की गई है दोस्तो world bank के दोबारा ठीक है option C correct हो जाएगा next which month of this year has recorded the highest rainfall since 1976 वर्ष के किस महिने में 1976 के बाद सबसे अधिक वर्षा दर्ज की गई है तो यह की गई है अगस्त के अंदर ठीक है option B इसका correct हो जाएगा next most important question रानी लक्ष्मी बाई Central Agriculture University that was seen in news recently is located in which state रानी लक्ष्मी बाई केंद्रियव क्रशी विश्र विद्याले जिसे हाल ही में समाचारों में देखा गया था किस राज्य में स्थित है तो यह है UP के अंदर उत्तर परदेश is the correct answer next as per the global ranking of average wages prepared by picody.com what is the average monthly wage of India picody.com दवारा तैयार ओसत मजदूरी की वैश्विग ranking के नुसर भारत का ओसत वेतन कितना है तो यह है रुपीज 32 A00 32,800 ठीक है next who has been recommended the post of chairman of SBI by the bank board of bank board bureau bank board bureau ने भारते state bank के chairman के पद के लिए किसके नाम की सिफारिश की है ठीक है तो इसका राइट answer रहेगा दिनेश कुमार खरे ठीक है option D इसका correct हो जाएगा next question number 83 the kutu minar was illuminated in white and red to mark the solidary moment of which country kutu minar को किस देश के एक जुटता आंदूरन को चीहनित करने के लिए सफेद और लाल रंग में परकाशित किया गया था ते था पोलेंड option C is the correct answer next what is penalty imposed on परशान भूशन by the supreme court for his criminal contempt of court सर्वोच नेले दवारप परशान्त भूशन पर अदालत की अपराधिक अवमानना के लिए क्या जुर्बाना लगाया गया है तो इसका राइट आंसर रूपीज वन एक रूपिया next मुस्तफा अदीब has been nominated to the prime minister of which country मुस्तफा अदीब को किस देश का परधान मंतरी न्युक्त किया गया है तो यह गहें लेबनान के ठीक है option D इस का correct हो जाएगा next which fintech company has been named in the fintech 250 list of fast growing fintech startups किस fintech company को fintech 200 की सुची में सबसे तेजी से बढ़ते fintech startup का नाम दिया गया है तो यह रेजर पे option C का correct हो जाएगा next who became the first Indian to win a grand slam singles main draw match in 7 years साथ वर्षों में grand slam एक कर ड्राम है जितने वाले पहले बारती कोन बने है तो यह हैं सुमित नागल ठीक है option A correct next what is the theme of world coconut day 2020 विश्व नारियल दिवस 2020 का विश्व क्या था तो यह था invest in coconut to save the world दुनिया को बचाने के लिए नारियल में निवेश करें और world coconut day मनाया जाता है दो सेतंबर को next which city is the host of Shanghai Cooperation Organization SEO Defence Minister meet Shanghai Cooperation Organization के रक्षा मंत्रियों की बैठक किस सहर ने इसकी मेजवानी की तो यह की मोस्कोनी option C is the correct answer next which two union territories of India have joined in the वन नेशन वन राशन कार्ड स्कीम भारत के कौन से दो केंदर शाषित परदेश वन नेशन वन राशन कार्ड योजना में सामिल हो गए है तो यह हैं लद्दाक और पुडुचेरी option B is the correct answer next which union ministry in the implementing agency of परदानमंत्री किसान संपदा योजना परदानमंत्री किसान संपदा योजना की कार्यवन एजनसी किस केंदरिया मंत्राली में है तो यह है ministry of food processing industries खाद्य परसंस्करण उद्योग मंत्राली next which union ministry of India has banned 118.118.118.1 mobile apps including pubg भारत के किस केंदरिया मंत्राली ने pubg सहीत 118.118.1 information technology electronics और सूचना परद्योगी मंत्राली ने 118.118.1 mobile app पर प्रतिबंद लगा दिया है next Haisham Micheshih has been designated as a new prime minister of which country? Haisham Micheshih को किस देश के ने प्रदानमंत्री के रूप में न्युक्त किया गया है तो यह गही है टुनेशिया की ठीक है option A is the correct answer Next, most important question Who has been appointed as the Secretary of Ministry of Statics and Program Implementation MOSPI संक्यगी और कारिकराम कारियनवन मंत्राले MOSPI के सीव के रूप में किसे न्युक्त किया है तो यह हैं छत्रपती शिवाजी Option A is the correct answer Next Which cricator has been appointed as the member of Australia India Council to promote business tie व्यवसाइक संबंदों को बढ़ावा देने के लिए किस cricator को Australia भारत प्रिशत के सदस्य के रूप में न्युक्त किया गया है तो यह है Matthew Haddon Option C is the correct answer Next As per the US Department of Defense 2020 report Which country has the largest navy in the world अमरीका के रक्षाविभाग की 2020 report के नुसार किस देश में दुनिया के सबसे बड़ी नोसेना है तो यह है चाइना की Option B correct हो जाएगा Next The shipping ministry has directed all major ports to procure on hire which type of ship that are only made in India Shipping mantra लेने सभी पर्मुक बंदर गाहों को किस परकार के जहाज की खरीद या किराय पर लेने का निर्देश दिया है जो केवल भारत में बने है तो यह है Tug boat Option B correct हो जाएगा Tug Now Next Wilmington Which has been declared as a world war to heritage city is located in which country Wilmington जिसे विश्व युद्ध दो heritage city के रूप में खोशित किया गया है किस देश में स्तीत है तो यह है United Kingdom के अंदर ठीक है Option A correct Next The key BIMSTAC meeting held in September 2020 was organized under the chairmanship of which country September 2020 में BIMSTAC बैठक किस देशी अध्यक्सता में आयोजित की गई थी तो यह की गई थी Sri Lanka Option C is the correct answer Next The President of India has conferred the national award to how many teachers in a first virtual ceremony भारत के राष्ट्यपती ने पहले आभासी समारों में कितने शिक्षक को राष्ट्यपुरुषका से सम्मानित किया है तो यह है 47 Next And the most important question V.S. Gaitonde Who was seen in news recently Is associated with which profession V.S. Gaitonde जिने समाचारों में देखा गया हाली में किस पेसे से जुड़े होए है तो यह है artist ठीक है यह तो आपको याद रखना ही यह artist है और इनकी painting सबसे मेंगी painting बनी है दोस्टों ठीक है The most important point है TCS का आपका Next Who has recently won the 48th annual world open chess tournament हाली में 48th वार्शिक विश्व ओपन्स टूर्नामेंट किसने जीता है तो यह जीता है P.N.A. Option A is दाखरे तंसवर और यह मोग टेस्ट में गडाला था question Next What is the name of the typhoon That has hit Japan and is approaching South Korea उस तोफान का नाम क्या है जिसने जापान को परभावित किया और दक्षिन कोरिया से भी संपरक किया तो इसका राइट आंस्वर है HASHION ठीक है Option A is the correct answer Next The Vice President of India has suggested to include which food product in midday meal scheme भारत के उपरास्टिपती ने मद्याहन भोजन योजना में किस खाद्य उत्पाद को शामिल करने का सुझाव दिया है तो यह दिया है Milk Option A is the correct answer Midday milk के अंदर दूद भी शामिल करने का सुझाव दिया है Next Which state has stopped in literacy rate as per the recent report by NSO हाली में NSO की रिपोर्ट के नुसार किस राज्य ने शाक्षरतादर में सिरस्थान पराप्त किया है तो यह है Kerala Option C is the correct answer Next And the last question What is the name of illegal software that has been blocked by Railway Protection Force of Indian Railways भातिय रेलवे के रेलवे शुरक्षाबल RPF द्वारा अवरुद किये गए अवैद सोफ्ट्वेर का नाम क्या है तो इसका right answer is real mango Option C is the correct हो जाएगा तो दोस्तों यह थे आपके September के complete current affairs जो कि most important आपके लिए रहेंगे दिल्ली पुलिस कॉंस्टेवल के exam के लिए दोस्तों अगर आपने अभी तक दिल्ली पुलिस कॉंस्टेवल के mock test buy नहीं किये तो आपको link मिल जाएगा description box में link को follow करके आप दिल्ली पुलिस कॉंस्टेवल के mock test buy कर सकते हैं और अजेसर 40 coupon code का use करके 40% का discount पा सकते हैं तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में जाहिए